हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका आज के हमारे इस खास video में। आज t20world cup 2024 का समापन होने वाला है, यानी कि आज फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। यह मुकाबला साउथ अफ्रीका और भारत के बीच में खेला जाएगा। ऐसे में यह मुकाबला बेहद ही खास हो जाता है, खास करके हम भारतीय फैंस के लिए, क्योंकि हमें उम्मीद है कि 2007 का सूखा जो t20world cup का था वह खत्म होगा और इस साल हमारे देश, हमारे घर t20world cup का ट्रॉफी आएगा। खैर आज पता ही चल जाएगा, क्योंकि आज रात 8 बजे से यह मुकाबला खेला जाना है। अगर स्टेडियम के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि यह मुकाबला केंसिंगटन ओवल बारबाडोस के स्टेडियम में खेला जाएगा। आज की इस video में हम आपको बताएंगे वह सारे रिकॉर्ड्स जिनकी मदद से आप बना सकते हैं एक परफेक्ट Fantasy Playing 11। लेकिन सबसे पहले चलिए पिच के बारे में आपको बता देते हैं। बता दें कि केंसिंगटन ओवल बारबाडोस का जो पिच है वहाँ पे आपको ज़्यादा सीम मूवमेंट देखने को मिलेगा, खास करके नई गेंदों से। ऐसे में चूंकि नई गेंदों से जब ज़्यादा सीम मूवमेंट देखने को मिलता है, वो मूवमेंट बड़ा चैलेंजिंग हो जाता है बैटर्स के लिए, बड़ा जल्दी स्टार्ट करने के लिए और सेटल होने के लिए। इसके अलावा एक्स्ट्रा बाउंस भी आपको बल, इसके अलावा आपको नए गेंदों से एक्स्ट्रा बाउंस भी देखने को मिल सकते हैं। खास करके तेज गेंदबाजों के पर्सपेक्टिव में आपको यहाँ तेज गेंदबाज बड़ा फायदे में देखता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन एट द सेम टाइम जैसे जैसे गेम आगे बढ़ेगी धीरे धीरे आपको स्पिनर्स का भी फायदा मिलता हुआ दिखाई देगा। ऐसे में आपको शुरुआती के ओवरों में बल्लेबाजों को बड़ा डिफिकल्टी फेस करता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पे आपको कुछ रिकॉर्ड्स भी दिख रहे होंगे डेटा के हिसाब से, उस हिसाब से आप पेसर्स को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, स्पिनर्स को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। लेकिन हम तो कहेंगे कि अगर जो टीमें टॉस जीतकर सबसे पहले अगर गेंदबाजी करने का फैसला करती है तो उस लिहाज से आप उन टीमों के पेसर्स को ज्यादा लें जो सबसे पहले गेंदबाजी कर रही है, क्योंकि गेम जैसे ही आगे बढ़ेगा उसके बाद आपको स्पिनर को भी फायदा मिलता हुआ दिखाई देगा और उतना ही फायदा पेसर्स को भी मिलता दिखाई देगा। स्टेडियम के रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि इस स्टेडियम पे अब तक 50 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जहां बैटिंग फर्स्ट करते हुए 31 मुकाबले जीते गए, बैटिंग सेकंड करते हुए 16 मुकाबले। वहीं हाईएस्ट टोटल इस स्टेडियम का 224 रन का रहा है 5 विकेट के नुकसान पर। वहीं लोवेस्ट टोटल 43 रन का रहा है 10 विकेट के नुकसान पर। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 138 रन का रहा है, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर 125 रन निकल के आता है। हाईएस्ट रन चेज 172 रन का आता है, जो कि चेज किया गया है 6 विकेट के नुकसान पर। तो दोस्तों ये तो रही PITCH REPORT के बारे में, लेकिन सबसे पहले हम आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स बताने से पहले हम आपको बता दें कि दोनों टीमों ने नॉकआउट मैचों में कैसा प्रदर्शन किया है, खास करके t20world cup के नॉकआउट मैचों में। बात अगर भारत की कर ली जाए तो आपको बता दें कि भारत ने t20world cup के इतिहास में 6 नॉकआउट मैच खेले हैं, जिसमें 4 सेमीफाइनल मुकाबले और 2 फाइनल मुकाबले शामिल है। वहीं इस दौरान मैन इन ब्लू ने 2 सेमीफाइनल मुकाबले में जीत दर्ज की है, वहीं एक फाइनल मुकाबला भी जीता है जो कि 2007 में पाकिस्तान के खिलाफ था। इसके अलावा ये टीमें हारी भी है, बता दें कि 2 सेमीफाइनल मुकाबले हारी है, एक फाइनल मुकाबला भी हारा है। वहीं at the same time South Africa की टीम, जिसे फैंस चोकर्स भी कहते हैं, साउथ अफ्रीका ने आज तक सेमीफाइनल मुकाबला नहीं जीता है। अगर 2024 को छोड़ दिया जाए, जो कि बांग्लादेश के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबला साउथ अफ्रीका जीत चुकी है। इससे पहले भले ही कई बार सेमीफाइनल मुकाबले तक साउथ अफ्रीका की टीम गई, लेकिन आज तक सेमीफाइनल मुकाबला जीतने में कामयाब नहीं रही। चलिए अब दोनों टीमों की एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 जान लेते हैं, उसके बाद चीजें साफ हो जाएगी। इसके बाद हम आपको आंकड़े बताएंगे नॉकआउट मैचों के बारे में भी, इसके अलावा सारे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स आपको बताएंगे। शुरुआत भारत से करते हैं। भारत की प्रोबेबल प्लेइंग 11 में आपको बल्लेबाजों में virat kohli, कप्तान rohit sharma, विकेट कीपर ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव, वहीं ऑलराउंडर्स में आपको hardik pandya, शिवम दुबे। शिवम दुबे कई मैचों से नहीं चल रहे हैं, हालांकि मुझे लगता है कि team india फिर भी भरोसा दिखाएगी। इसके अलावा रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, गेंदबाजों में आपको कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह दिखाई दे सकते हैं। अगर पिछले मुकाबले के हिसाब से हम आपको बताएं तो पिछला मुकाबला का जो पिच था वह ज़्यादा स्पिनर फ्रेंडली था। ऐसे में आप अक्षर पटेल को कप्तान इसमें नहीं बना देंगे, ये देख कर कि पिछले मुकाबले में उन्होंने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया था। इसमें आप कोशिश करें कि तेज गेंदबाज जैसे जसप्रीत बुमराह या फिर कोई बल्लेबाजों में से कप्तान वाइस कप, कैप, कैप्टन बनाए। अगर साउथ अफ्रीका की प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि यहाँ बल्लेबाजों में आपको क्विंटन डिकॉक जो कि विकेट कीपर भी हैं, रिजा हेंड्रिक, हेनरिक क्लासेन और डेविड मिलर दिखाई दे सकते हैं। इसके अलावा ऑलराउंडर्स में आपको कप्तान एडन मार्करम, ट्रिस्टन स्टब्स और केशव महाराज दिखाई दे सकते हैं। गेंदबाजों में Marco Jansen, Kagiso Rabada, Anrich Nortje और तबरेज शम्सी शामिल रह सकते हैं। यहाँ आपको कगिसो रबाडा बड़े अच्छे साबित हो सकते हैं, विकेट चटकाते हुए देखे जा सकते हैं। दोस्तों चूंकि फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है, ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि आखिर में जब दोनों टीमों ने नॉकआउट मैचों में इससे पहले भिड़ा है तब क्या हुआ है। तो हम आपको बता दें कि इत्तेफाक से साउथ अफ्रीका और इंडिया महज एक ही बार t20world cup के नॉकआउट मैचों में भिड़ी है, जो कि semifianl मुकाबला था 2014 का। यह मुकाबला बांग्लादेश में खेला जा रहा था। इस दौरान साउथ अफ्रीका ने सबसे पहले बल्लेबाजी करते हुए स्कोर बोर्ड पर एक सौ बहत्तर रन जड़े थे चार विकेट के नुकसान पर। इसके जवाब में भारत ने एक सौ छिहत्तर रन बना दिया था चार, चार विकेट के नुकसान पर पांच गेंद शेष रहते हुए। उस मुकाबले के प्लेयर ऑफ द मैच थे virat kohli, जिन्होंने नाबाद बहत्तर रन की पारी खेली थी चौवालीस गेंदों में। यानी कि जो पिछला मुकाबला दोनों टीमों के बीच नॉकआउट मुकाबला खेला गया था, उस मुकाबले में भारत ने जीत दर्ज की थी छह विकेट से। इस लिहाज से आपको एक प्लस साइड दिख सकता है भारत का। अगर टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि दोनों टीमों ने अब तक 26 मुकाबले एक दूसरे के खिलाफ खेले हैं, जहां 14 मुकाबले भारत ने जीते हैं, 11 मुकाबले साउथ अफ्रीका ने। अपने घर में भारत ने 5 मुकाबले जीते हैं, वहीं अपने घर में साउथ अफ्रीका ने 3 मुकाबले। वहीं घर के बाहर यानी कि साउथ अफ्रीका के मैदान पर भारत ने 6 मुकाबले जीते हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ, वहीं साउथ अफ्रीका ने इंडिया के घरेलू पिच पे खेलते हुए 6 मुकाबले जीते हैं। न्यूट्रल वेन्यू पर इंडिया ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ 3 मुकाबले जीते हैं, वहीं साउथ अफ्रीका ने न्यूट्रल वेन्यू पर इंडिया के खिलाफ 2 मुकाबले जीते हैं। ये तो रही overall head to head records T twenty अंतर्राष्ट्रीय मैचों की। लेकिन चूंकि t20world cup खेला जा रहा है, उसके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि दोनों टीमों ने 6 मुकाबले खेले हैं एक दूसरे के खिलाफ, जहां 4 मुकाबले भारत ने जीते हैं, वहीं 2 मुकाबले साउथ अफ्रीका ने। वहां भी, यहाँ भी आपको दिखाई देगा कि भारतीय टीम का पलड़ा भारी है, कोई भी ऐसा मुकाबला नहीं रहा जो कि बेनतीजा रहा। हाईएस्ट स्कोर भारत का साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक सौ छियासी रन का है, वहीं साउथ अफ्रीका का भारत के खिलाफ एक सौ रन का। लोवेस्ट स्कोर भारत का साउथ अफ्रीका के खिलाफ 118 रन का है, वहीं साउथ अफ्रीका का भारत के खिलाफ 116 रन का। तो दोस्तों हमने वह सारे रिकॉर्ड्स आपको बताए जिनकी मदद से आप बना सकते हैं एक परफेक्ट Fantasy Playing 11। अगर एक फैंटेसी टिप्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि जिन खिलाड़ियों को आप अपनी इस टीम में शामिल कर सकते हैं उसमें विकेट कीपर के तौर पर ऋषभ पंत और क्विंटन डिकॉक हो सकते हैं। वहीं आपको बल्लेबाजों में rohit sharma, सूर्य कुमार यादव और डेविड मिलर दिखाई दे सकते हैं। हम यहाँ virat kohli को भी शामिल नहीं कर रहे हैं क्योंकि virat kohli का प्रदर्शन कुछ खास नहीं है, लेकिन साउथ अफ्रीका के खिलाफ नॉकआउट के मैचों में उनका रिकॉर्ड्स अच्छा रहा है तो आप उन्हें कंसीडर कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स में आपको hardik pandya, अक्षर पटेल और मार्को जानसन दिखाई दे सकते हैं। वहीं गेंदबाजों में आप कुलदीप यादव, कगिसो रबाडा और जसप्रीत बुमराह को शामिल कर सकते हैं। यहाँ पे आप कप्तान के तौर पर rohit sharma को ले सकते हैं। rohit sharma अच्छी पारी खेल रहे हैं, अच्छे लय में दिखाई दे रहे हैं। वहीं वाइस कैप्टन के तौर पर यहाँ जसप्रीत बुमराह या फिर कगिसो रबाडा को शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी, साथ ही आपको मदद करेगी एक परफेक्ट Fantasy Playing 11 बनाने को लेकर के। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा, धन्यवाद।